हाई फ्रेंज वेल्गुड मॉनिंग नमस्ते जैहिंद खमागणी जैपूर मैं देविंदर सिंग राठोड और आप देख रहे हूँ हमारा यूट्यूब चैनल विनाइक बिल्डर्स एंड डेवलपर्स उस्तों आज मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ एक लो बजट का इंडिपेंडेंट हाउस सिंगल स्टोरी और ये है जैपूर रेलवे स्टेशन से तकरीबर 12-13 किलोमेटर पे हातोज गाउं में खंडागा होस्पिटल के बैक साइड में तो चलते हैं बिना देरी के इस से पहले अगर आप हमारी चैनल पे नए हैं तो चैनल को करना ना भूले साथ ही लाइक और शेयर जरू करें इस चैनल को तो चलते हैं आज के ये हातोज गाउं में चिरायो होस्पिटल के 800 मिटर पीछे सिंगल स्टोरी मकान है लो बजट में ये आप देख सकते हैं और ये जो सामने रोड दिखाई दे रहा है आपको हातोज से मंगलम सीटी की तरफ जाता है ये रोड 40 पिट रोड है कि सिवरेज डलने की वज़ें से ये रोड भी तूटाव है सिवरेज डली बहीं है यहां पर कि देख सकते हो आगे मंगलम सीटी है और ये मकान इस्ट पेसिंग है सिमप्लेक्स मकान है और आं rapper मंगलम सीटी से सुफिट रोड आ रही है बावन वर्गज में है गूगल मैप से लोकेशन दी गई है बाला जी विहार में है ये मकान बावन गज में एक बहुत तरीन मकान बनाए वे हैं कम बजट में मैं आपको विजिट कराता हूँ अब ये अंदर से दो बेडरूम सेट है ये ये आप देख रहे हैं रैंप और ये हो गई पार्किंग ये पाणी का टेंक है और इससे अभी हम अंदर जा रहे हैं ये फ्रेंट लोकेशन और जैसे ही अभी हमने अंदर ये बाहर से इसका जीना है सीडिया बाहर से है और जैसे हमने एंटर किया एंटर करते ही ये डाइनिंग रूम आ गया आप देख सकते हो डाइनिंग रूम 52 वर्गज में है ये मोडूलर किच्चन ओपन मोडूलर किच्चन है हॉल में ही काम चल रहा है आप देख सकते हो मोडूलर किच्चन का और ये सामने जो टाइल लगी है यहां पर इसका वोश बेसिन बनेगा लगेगा यहां पर और ये कॉमन टॉइलेट बात्रूम आप देख सकते हो टू बेडरूम सेट है ये और ये आप देख सकते हो मास्टर बेडरूम ये वार्डरॉप लगेगी यहां पर और ये पीछे वेंटिलेशन के लिए गैलरी दीवी है और ये फ्रेंट बेडरूम आप देख सकते हो फ्रेंट बेडरूम है ये सिंगल स्टोरी है दो बेडरूम है एक हॉल है ओपन किच्चन है बात्रूम है और अभी हम चलते हैं स्टेर पे से छट पे ये जीना है स्टेल की रेलिंग लगेगी ग्रेनेट का जीना है और उपर मम्टी है ऐसी एनिग अपडेट्स के लिए जुड़े रहे हमसे जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्रोपर्टी पसंद है तो कॉल कीजिए है